हाँ जी नमस्कार दोस्तों, मैं lokesh kumar आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं, हार्दिक स्वागत करता हूं मेरे LkStuddy चैनल में। देखिए आज का जो हम टॉपिक लेने वाले हैं बड़ा ही इम्पोर्टेंट होने वाला है आपके लिए। क्यों? क्योंकि इस टॉपिक से आपके डेफिनेटली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर एक एग्जाम में क्वेश्चन आपके बनता है। इस तो आप कहोगे गुरुजी ऐसा कौन सा टॉपिक है? तो टॉपिक अपना बड़ा ही सिंपल है, बड़ा ही इजी है। देखिए इजी आपको कैसे लगेगा जब हम उसको पढ़ेंगे। देखिए टॉपिक का नाम है आपके उद्योग। क्या नाम है? उद्योग। उद्योग जो ये अब हम पढ़ने वाले हैं ये पढ़ेंगे हम राजस्थान के संदर्भ में। राजस्थान के संदर्भ में जितने भी उद्योग हैं उनके बारे में एक एक के बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। देखिए उद्योग जो टॉपिक है, उद्योग की हम बात करें कि सबसे पहले औद्योगिक क्रांति कब हुई या फिर सबसे पहले औद्योगिक क्रांति कहाँ हुई। औद्योगिक क्रांति जो हुई थी सबसे पहले इंग्लैंड में हुई थी। सबसे पहले औद्योगिक क्रांति जो हुई थी आपके वो हुई थी इंग्लैंड में, ठीक है। क्या हुई थी? औद्योगिक क्रांति हुई थी, ठीक है, औद्योगिक क्रांति इंग्लैंड। फिर मैं बात करूं आपके भारत में प्रथम, भारत में प्रथम जो औद्योगिक नीति आई थी वो आई थी उन्नीस सौ अड़तालीस में। प्रथम औद्योगिक नीति कहां पर? भारत में। कब आई? उन्नीस सौ अड़तालीस, ठीक है। फिर बात करते हैं आपके कि भारत में वैसे तो कितनी आ चुकी है, कुल टोटल पांच औद्योगिक नीतियां आ चुकी है। वो उनमें सबसे नवीनतम नवीनतम कौन सी है? नवीनतम है आपके चौबीस जुलाई। कब? चौबीस जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को जो नीति आई है ये आपकी बड़ी ही इंपॉर्टेंट है। प्रथम जो बताई वो भी इंपॉर्टेंट है। क्या बताया मैंने कि सबसे पहले जो नीति आई औद्योगिक नीति भारत में वो कब आई? उन्नीस सौ अड़तालीस में, ठीक है। फिर मैंने बताया कि जो आपकी नवीनतम औद्योगिक नीति है भारत के लेवल पर वो कब आई है? वो आई है आपकी चौबीस जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को, ठीक है। अब बात करते हैं कि कितनी पांच औद्योगिक नीतियां आ चुकी है। अपने राजस्थान के संदर्भ में मैं बात करूं तो राजस्थान के संदर्भ में पहली जो औद्योगिक नीति आई है वो कौन सी आई है? वो आई है आपके प्रथम तो आपको ध्यान होनी ही होनी चाहिए। वहां पर भारत में तो था चौबीस जुलाई, इससे एक महीना पहले यानी कि चौबीस जून उन्नीस सौ अठहत्तर, ये था उन्नीस सौ इक्यानवे। ये थी आपकी नवीनतम, नवीन थी भारत की नवीन जो थी वो चौबीस जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को बताई मैंने। चौबीस जुलाई चौबीस जून उन्नीस सौ अठहत्तर, चौबीस जून उन्नीस सौ अठहत्तर को जो नीति आई आपके प्रथम राजस्थान में औद्योगिक नीति आई, ठीक है। अब मैं बात करूं सेकंड नंबर की कब आई, सेकंड नंबर की औद्योगिक नीति कब आई, तो ये आई आपके उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्यानवे। कब आई? सेकंड जो औद्योगिक नीति आई वो आई आपके उन्नीस सौ इक्यानवे, ठीक है। फिर मैं बात करूं थर्ड जो औद्योगिक नीति आई वो उन्नीस सौ चौरानवे, मतलब इसके चार साल बाद, ठीक है, तीन साल बाद। कब आई? तीन साल बाद, ठीक है। तो थर्ड के बाद फोर्थ, फोर्थ जो औद्योगिक नीति आई वो आई उन्नीस सौ अंठानवे, ठीक है, उन्नीस सौ अंठानवे। उसके बाद इसमें कितने जोड़ दिए? चार। पांचवी जो आई भारत में आ चुकी कुल टोटल पांच, कितनी? भारत में पांच औद्योगिक नीतियां आ चुकी है, जिसमें नवीनतम आपकी ये वाली ध्यान में रखनी है। और अपने राजस्थान में आ चुकी है छह, उनमें सबसे प्रथम तो ये है और नवीनतम भी मैं बताने वाला हूं। ये फिफ्थ नंबर की आई थी दो हज़ार दस में, वन, ये आपकी औद्योगिक नीति। और सबसे नवीनतम मतलब कि नवीनतम औद्योगिक नीति, औद्योगिक नीति कब आई? ये आई आपकी दो हज़ार पंद्रह आठ अगस्त को, ठीक है। कोई डाउट नहीं है। आपको ये ध्यान में रखना है कि सबसे पहले कौन सी है, सबसे बाद की कौन सी है। इंपॉर्टेंट ये दोनों ही है, बाकी का याद करो तो ठीक, नहीं करो तो भी ठीक, ठीक है। देखो प्रथम चौबीस जून उन्नीस सौ अठहत्तर को, सेकंड उन्नीस सौ इक्यानवे को और थर्ड आपकी उन्नीस सौ चौरानवे को, अंठानवे को दस, उसके बाद आपका दस के बाद पंद्रह, पांच जोड़ दिए पंद्रह, चार चार जोड़िए तीन चार चार, उस ऐसे जोड़ते चलना है। सबसे पहले तो चौबीस जून उन्नीस सौ अठहत्तर दिमाग में फिक्स कर लो, चौबीस जून उन्नीस सौ अठहत्तर रटने वाली चीजें हैं ये, इनमें कोई चीज समझने वाली नहीं है, ठीक है, ध्यान रखें। फिर देखिए आपको मैं जैसे उद्योग बता रहा हूं तो जैसे आप पढ़ोगे कि कृषि आधारित ये सबसे बड़ा उद्योग है, आप पढ़ोगे ये सहकारी उद्योग है, आप पढ़ोगे ये सार्वजनिक क्षेत्र का प्रथम उद्योग है, तो आपको कैसे पता चला कि ये सार्वजनिक का है, क्या है, सार्वजनिक क्या होता है, आप मुझसे क्वेश्चन करोगे। तो ये टाइप में आता है, उद्योग के टाइप, कितने प्रकार का उद्योग होता है, अलग अलग आधार पर अलग अलग इनके प्रकार होते हैं। देखिए कैसे, जैसे मैं बात करूं आपके कच्चे माल, कच्चे माल की उपलब्धता के आधार पर मैं बात करूं, कच्चे माल की उपलब्धता के आधार पर उद्योग कितने प्रकार के होते हैं, तो तीन। डायरेक्ट भी पूछ सकता है, जरूरी नहीं है। सबसे पहले तो कृषि आधारित, नंबर टू खनिज आधारित, नंबर थ्री ये हो जाएगा आपका रसायन आधारित, रसायन आधारित। ठीक है, कृषि आधारित में जैसे आपको पता है कि आ, सूती वस्त्र आ जाएंगे। सूती वस्त्र उद्योग किसके अंतर्गत आएगा? सूती वस्त्र उद्योग आएगा आपके कृषि आधारित में। वनस्पति घी का कारखाना किसमें आएगा? वनस्पति घी का कारखाना आएगा आपके किसमें? कृषि में। ध्यान से आराम से देखते जाइए, आराम से समझते जाइए, आराम से समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। सूती वस्त्र, ये सूती, ये वनस्पति घी, ये सभी आपके आएंगे किसमें? कृषि में। चीनी हो गया, ये किसमें आएंगे? कृषि आधारित उद्योग। ठीक है, खनिज आधारित उद्योग की मैं बात करूं तो इसमें जैसे सीमेंट, जैसे कि कांच उद्योग, ये किसमें आएंगे? ये आ जाएंगे आपके खनिज आधारित। ठीक है, कच्चे माल के आधार पर वर्णन कर रहे हैं। तीन प्रकार के हमने खनिज बनाए, कृषि आधारित, खनिज आधारित, रसायन आधारित। ठीक है, सबसे पहला कृषि आधारित सूती वस्त्र उद्योग, वनस्पति घी और चीनी। ठीक है, फिर मैंने बात की खनिज, सीमेंट और कांच है। बस रसायन में क्या है? रसायन में जैसे आपको पता है, रसायन में रसायन से संबंधित चीजें आएंगी, जैसे कि उर्वरक हो गए, उर्वरक बढ़ते हैं, जैसे कि फास्फेट के होते हैं, जैसे यूरिया के होते हैं, डी ए पी के, डाइअमोनियम फास्फेट, जैसे उर्वरक के नहीं होते गए, डी ए पी प्रकार होता है, यूरिया प्रकार होता है इसका। तो ये खाद कारखाने किससे बने? आपके रसायन से बने, तो रसायन आधारित। ये आपके खनिज से बने, सीमेंट खनिज, कांच खनिज, तो ये किससे बने? तो खनिज आधारित हो गए। इनमें कृषि से हो रही है, कपास किससे होती है? कृषि से पैदा होती है, तो ये कौन से हो गए आपके? कृषि आधारित हो गए। तो ये आपके इनमें कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए। ठीक है, ये हो गए आपके कच्चे माल की उपलब्धता के आधार पर खनिज तीन प्रकार के होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
टाइप की हम बात कर रहे हैं और टाइप में ही अगला आपका आ जाता है कि आपके स्वामित्व के आधार पर। स्वामित्व, स्वामित्व मतलब कि किसका है, किसका उस पर अधिकार है, उस उद्योग पर पर्टिकुलर किस कौन व्यक्ति उसको चला रहा है, तो इसके लिए जो आता है आपका वो आता है स्वामित्व के आधार पर। स्वामित्व के आधार पर सबसे पहला प्रकार आता है आपके कौन सा, सार्वजनिक। सार्वजनिक, सार्वजनिक किसे कहेंगे? सार्वजनिक उसे कहेंगे जो कि सभी के लिए हो। सभी के लिए कौन सी चीजें होती है? अरे तो सरकारी हम बोलते हैं, अरे तो सरकारी काम से यार, ये तो कहेगा सरकारी एडवम थारो अधिकार थोड़ी है। हाँ कहते हैं कि नहीं कहते हैं कि जैसे ये तो आपका सरकारी है, आप इस पर अधिकार क्यों जमा रहे हो? इसका मतलब ये है कि इसको कौन चलाता है, इसको चलाता है केंद्र, या कौन चलाता है, या चलाता है राज्य। मतलब सार्वजनिक जो उद्योग होंगे उनको चलाएगा आपका केंद्र या तो, या चलाएगा आपका उसमें राज्य। ठीक है, अब आगे बात करें स्वामित्व के आधार पर हम बात कर रहे हैं तो एक शब्द आता है निजी। निजी किसे कहेंगे? निजी या तो कोई पर्सनल व्यक्ति, मतलब कि जैसे कि आप, जैसे कि कोई संस्था, कोई संस्था या कोई निजी व्यक्ति, कोई पर्सनल व्यक्ति उस पर्टिकुलर उद्योग को चला रहा है तो उसे क्या कहेंगे? तो उसे कहेंगे आपके निजी, निजी उद्योग। ठीक है, एक सार्वजनिक उद्योग। एक आता है आपका सहकारी। सहकारी, सहकारी का मतलब है आपका सरकारी तो है ही, साथ में निजी भी, मतलब कि सार्वजनिक और निजी का जो मिला जुला रूप है वो क्या है? सहकारी है। इन दोनों को मिलाकर क्या कर दिया? सहकारी कर दिया। मतलब दोनों के मेल मिलाप से कौन सा चलेगा? सहकारी चलेगा। बस आगे आ जाओ, यहां पर आता है बहुराष्ट्रीय कंपनियां। बहुराष्ट्रीय बहुराष्ट्रीय कंपनियां, अरे जैसे विदेशी निवेश करते हैं ना, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, ये सुना होगा आपने F D I, foreign direct investment, मतलब जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां, वो कंपनियां होती है जो एक से अधिक देशों में क्या करती है, अपना व्यापार करती है। एक से अधिक देशों में क्या करती है, व्यापार करती है, चार पांच देशों में व्यापार करती है, तो वो होगी आपकी बहुराष्ट्रीय कंपनियां, जैसे कि अमेजोन। तो ये आके क्या करती है, निवेश करती है, पैसा लगाती है। अब पैसा लगाती है तो एफ डी आई उसे बोलते हैं, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो ये बहुराष्ट्रीय कंपनियां, ये इनके अधिकार में जो उद्योग आते हैं उन्हें क्या कहेंगे, बहुराष्ट्रीय कंपनी आधारित उद्योग कहेंगे। ये आपके स्वामित्व के आधार पर चार प्रकार हैं। कौन कौन से हैं? सबसे पहला तो सार्वजनिक, उसके बाद निजी, उसके बाद सहकारी, उसके बाद बहुराष्ट्रीय कंपनियां। रह जाएगा आराम से ध्यान से। सहकारी सार्वजनिक किसे कहेंगे? जो सार्वजनिक हो, सार्वजनिक मतलब कि सरकार चला रही हो, सरकार में मतलब जैसे केंद्र चला रहा है या राज्य चला रहा है। फिर मैं बात करूं आपके स्वामित्व के आधार पर दूसरा प्रकार आता है निजी। निजी कोई व्यक्ति अगर चला रहा है, निजी अगर कोई व्यक्ति चला रहा है, निजी व्यक्ति अगर कोई चला रहा है, कोई पर्सनल व्यक्ति चला रहा है, कोई संस्था चला रही है, तो वो आएगा अपन निजी में। एक होता है सहकारी, सहकारी में सार्वजनिक और निजी, ठीक है, दोनों मिलकर चलाएंगे। बहुराष्ट्रीय कंपनियां, दूसरे देशों से आने वाली कंपनियां, बहुराष्ट्रीय कंपनियां। बस देखो आगे बात कर लेते हैं, आगे अपना आता है, देखो सुनो ध्यान से, उद्योग में सबसे पहले हमने क्या पढ़ा? प्रकार पढ़े। प्रकार में सबसे पहले आया आपका सूती वस्त्र उद्योग। तो सूती वस्त्र उद्योग ये हम उठा लेते हैं, कौन सा? सूती वस्त्र उद्योग। सूती वस्त्र उद्योग की मैं बात करूं आपसे तो सूती वस्त्र उद्योग में सबसे पहली जो मिल सूती वस्त्र की खुली भारत में, वो कौन सी थी? वो थी आपकी फोर्ट ग्लास्टर। कौन सी? Fort Gloster. कब खुली? अठारह सौ अठारह में। कहां पे खुली? कलकत्ता में। ठीक है, समझ रहे हो। सूती वस्त्र उद्योग की सबसे पहली मिल कहां खुली? कलकत्ता में। कब खुली? अठारह सौ अठारह में। नाम क्या था? फोर्ट ग्लास्टर। क्या था? Fort Gloster. बात करें इसकी तो ये क्या थी? असफल। क्या थी? असफल मिल थी, ये सफल नहीं थी। आपसे पूछ ले कि पहली सक्सेस मिल कौन सी है, तो वहां पर नाम आता है आपका मुंबई में। मुंबई में खुली थी कौन सी? कवासजी नाना भाई डाबर। कवासजी, ध्यान रखना ये नाम, कवासजी डाबर, बस इतना ध्यान रख लो। कवासजी डाबर के संयोग से अठारह सौ चौवन में एक मिल खुली, कौन सी? Mumbai spinning व वीविंग मिल्स लिमिटेड। गुरु जितना लंबो नाम, आपको नाम बस इतना ध्यान रख लिए, मुंबई स्पिनिंग, मुंबई स्पिनिंग व वीविंग मिल्स लिमिटेड जो है आपके अठारह सौ चौवन में एक मिल खुली कवाजी नानाभाई डाबर के सहयोग से, जो पहली सक्सेस मिल है किसकी? सूती वस्त्र उद्योग की। और सूती वस्त्र उद्योग जो है वो कृषि आधारित सबसे बड़ा उद्योग है। उसके बाद है चीनी, तो पर सबसे बड़ा कौन सा है आपके सूती वस्त्र उद्योग में? आपका सूती वस्त्र उद्योग में मतलब कृषि आधारित सबसे बड़ा उद्योग आपका ये है। मिल बताया मैंने आपको, फोर्ट ग्लास्टर है सबसे पहली बंगाल में, वो कोलकाता में खुली अठारह सौ अठारह में, असफल थी। फिर मैंने आपको बताया दूसरी कवाजी नानाभाई डाबर अठारह सौ चौवन, मुंबई स्पिनिंग वीविंग मिल लिमिटेड। ठीक है, अब बात कर लेते हैं अपने राजस्थान में। राजस्थान में सूती वस्त्र उद्योग की सबसे पहली मिल कौन सी खुली? ठीक है, कौन सी? सूती की बात कर रहे हैं। ठीक है, मैं बात करता हूं अपने, ये राजस्थान है ऐसे, ठीक है, ये राजस्थान है और राजस्थान में मध्य में लगभग ऐसे करके एक जिला है जिसका नाम है अजमेर। क्या नाम है? अजमेर। क्या नाम है? अजमेर। अजमेर में मैं जूम करके यहां पे लाता हूं अजमेर को ऐसे, ठीक है, यहां पे ले आया मैं। बात करें अजमेर में सूती वस्त्र की मिलों की, सूती वस्त्र की मिलों की एक बार देख लेते हैं वीडियो, ठीक है, चल रहा है। बात करते हैं सूती वस्त्र की मिलें किसमें? अजमेर में। देखो ये है सूती वस्त्र की मिल, पहली मिल कौन सी? The Krishna, Krishna, Krishna है शायद, एक बार देख लेते हैं कौन सी है। हम्म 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 सही है, the Krishna cotton mills limited. कहां पे खुली? The Krishna cotton mills limited जो है वो खुली आपके कहां पर? वो आपके खुली थी ब्यावर।
अजमेर तो है ही, अजमेर में तो हम ये सभी बताए रहे हैं, लेकिन ब्यावर में ये खुली थी। और ये आपके प्रथम सूती वस्त्र की क्या है, मिल है राजस्थान में। राजस्थान में ध्यान रखना, the Krishna sugar, the Krishna cotton mills limited, the Krishna cotton mills limited कहां पर? ब्यावर अजमेर में प्रथम सूती वस्त्र की मिल जो खुली थी आपके अठारह सौ अठारह सौ नेवासी में। कब खुली थी? अठारह सौ नेवासी में खुली थी। ऐसे भी बोल सकते हो अठारह सौ नवासी या अठारह सौ नवासी में, ठीक है। फिर उसके बाद बात करते हैं आपके एडवर्ड। एडवर्ड जो मिल है, एडवर्ड जो मिल है ये भी आपकी कौन सी? ब्यावर में ही है। कहां पर है? ब्यावर अजमेर में ही है, एडवर्ड मिल, ठीक है। उसके बाद है आदित्य, कौन सी? आदित्य। उसके बाद है महालक्ष्मी, महालक्ष्मी। फिर एक है श्री विजय कॉटन। ये मिले हैं किसकी? सूती वस्त्र की। कहां पर? अजमेर में। सबसे पहले तो the Krishna cotton mills limited Beawar Ajmer प्रथम सूती मिल है और राजस्थान की अठारह सौ नवासी में खुली। एडवर्ड जो मिल है ये प्रथम क्या है? सार्वजनिक, सार्वजनिक क्षेत्र की जो प्रथम मिल है वो कौन सी है? और ये खुली थी उन्नीस सौ छह में। ध्यान रहे, सार्वजनिक क्षेत्र की अगर प्रथम सूती वस्त्र की मिल पूछेगा तो आपको क्या बताना पड़ेगा? एडवर्ड। अगर प्रथम सूती वस्त्र मिल पूछे तो the Krishna cotton mills limited. उसके बाद आदित्य शुगर मिल्स भी आपकी कौन सी है? सार्वजनिक की है। महालक्ष्मी भी आपके सार्वजनिक की है। आपके श्री विजय कॉटन मिल जो है वो भी कौन सी है? वो भी आपके सार्वजनिक क्षेत्र की है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं आगे, ये तो हो गया अजमेर की मिलें। किसकी बताई मैंने आपको? अजमेर की। अब देख लेते हैं आपके कौन सी। अब मैं बात करता हूं इसके आसपास भी तो मिले हैं। ये मैं आपको एक तरह से फुल डिटेल दे रहा हूं, ध्यान रहे, ये मैं आपको फुल डिटेल दे रहा हूं आपके काम आएगी, ठीक है। देखो यहाँ पर हम अजमेर में पांच मिलें पढ़ चुके हैं, पांच मिलें कौन कौन सी? सबसे पहले तो the Krishna cotton mills limited, कहां पर? ब्यावर अजमेर में अठारह सौ नवासी में प्रथम सूती वस्त्र की मिल है। दूसरी पढ़ी एडवर्ड मिल, तीसरी पढ़ी एडवर्ड जो मिले प्रथम सार्वजनिक है, उसके बाद विजय कॉटन मिल, उसके बाद आदित्य, उसके बाद महालक्ष्मी। ये मिले हैं किसकी? अजमेर में सूती वस्त्र की। फिर देखो एक तीरा इधर चलाओ, एक तीरा इधर चलाओ, एक तीरा इधर चलाओ, मतलब इसके तीन खूंट पकड़ लो। तीन खूंटों पे तीन मिले, एक दो और तीन। ये जो है इसका नाम है शार्दुल, इसका नाम है आपके उम्मीद इधर दिख रही है तो उम्मीद सिंह। इधर मेवाड़ है भीलवाड़ा में, मेवाड़, ये कोटा वाला एरिया आ गया, ऐसी कोई बात नहीं, ये यहां पर है, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये भीलवाड़ा का क्षेत्र है और ये मेवाड़ में आता है। तो मेवाड़ आ, मेवाड़ जो टेक्सटाइल्स, क्या नाम है इसका? टेक्सटाइल्स जो है मेवाड़ टेक्सटाइल्स कहां पर है? आपके भीलवाड़ा में। और किसकी मिल है? सूती वस्त्र उद्योग की मिल है। तीन खूंट हमने पकड़ लिए, Mewar textiles, Umaid Singh cotton mill हो गया, शार्दुल टेक्सटाइल, टेक्सटाइल ये आपकी कहां हो गई? गंगानगर में, गंगानगर में, ठीक है। उम्मेद सिंह जो मिल है ये सबसे बड़ी है और किसकी है? सार्वजनिक क्षेत्र की है। किसकी है? सार्वजनिक क्षेत्र की है। कहां पर है? पाली में है। अब मैं बात करता हूं आपसे स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात सबसे पहली मिल कौन सी है। सबसे पहली मिल तो हमने कृष्णा पढ़ी, उसके बाद सार्वजनिक क्षेत्र की सबसे पहली हमने कौन सी पढ़ी? एडवर्ड। आप पढ़ रहे हैं कि स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात प्रथम मिल कोटा टेक्सटाइल, कोटा टेक्सटाइल ये कहाँ है? कोटा में है। बस सिंपल है। ये जो है प्रथम स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात प्रथम कौन सी है? कोटा टेक्सटाइल, ठीक है। रजा का ध्यान में आपको ज्यादा मिले नहीं बताए मैंने, आपको सबसे पहले तो बताई the Krishna cotton mill अठारह सौ नवासी में, उसके बाद एडवर्ड, ये बताई मैंने उन्नीस सौ छह में, ये आपकी प्रथम है और ये भी आपकी प्रथम है। ये प्रथम तो प्रथम है, ये प्रथम आपके सार्वजनिक क्षेत्र की है। फिर मैंने बताया आदित्य, फिर मैंने बताया महालक्ष्मी, फिर मैंने बताया विजय कॉटन मिल। ये चारों जो मिलें हैं आपके सार्वजनिक क्षेत्र की मिलें हैं। कौन सी है? सार्वजनिक क्षेत्र की मिलें हैं। बस फिर मैंने पकड़ा तीन खूंट, ये तीन कोने पकड़ लिए। पकड़ने के बाद नंबर एक कोना शार्दुल, नंबर दो कोना उम्मीद दिख रही है, नंबर तीन कोना मेवाड़ में जाता है। तो मेवाड़ टेक्सटाइल भीलवाड़ा उम्मीद दिख रही है पाली में, और आपके शार्दुल टेक्सटाइल हो गया गंगानगर। फिर मैंने बताया स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात पहली मिल है कोटा टेक्सटाइल, किसकी? सूती वस्त्र उद्योग की। ठीक है, बात करते हैं आगे इसी सूती वस्त्र के बारे में आगे और डिटेल से हम बात करते हैं। देखो एक मिनट रुक जाओ, मैं देख लेता हूं भाई चल रहा है कि नहीं चल रहा है। अच्छा चल रहा है। देखें अब मैं बात करता हूं सूती वस्त्र उद्योग में भी सहकारी मिल का आवरण फैला हुआ है, मतलब सहकारी मिलें भी हैं सूती वस्त्र की। अभी तक मैंने बताई निजी, सार्वजनिक, अब मैं बता रहा हूं आपको कौन सी सहकारी क्षेत्र की, कौन सी सहकारी। और सहकारी में कौन आएगा? सहकारी में निजी वाला भी आएगा और आपका सार्वजनिक वाला भी आएगा, मतलब दोनों के सहयोग से चलेगी आपके। ठीक है, दोनों के सहयोग से चलेगी, ध्यान रहे। फिर मैं बात करूं कि कौन कौन सी है। सबसे पहले तो यहीं पर राजस्थान, राजस्थान सहकारी मिल्स लिमिटेड, ये आपकी कहां पर है? राजस्थान सहकारी मिल्स लिमिटेड जो है ये आपके गुलाबपुरा में है। कहां पर? गुलाबपुरा। और गुलाबपुरा कहां पर है? भीलवाड़ा में। ठीक है, एक सार्वजनिक क्षेत्र की मिल बताई मैंने आपको, राजस्थान सहकारी मिल जो है गुलाबपुरा भीलवाड़ा। ठीक है, फिर मैं बात करूं यहीं पर भीलवाड़ा में ही, ये भीलवाड़ा चारकोटा चौकोर जिला। फिर मैंने बात की यहीं पर कौन सी है? गंगापुर।
गंगापुर क्या है? एक सहकारी मिल है जो कहां पर है? ये भी भीलवाड़ा में है। गंगापुर सहकारी मिल्स लिमिटेड कहां है? भीलवाड़ा। एक है आपके यहां पर। जब इन दोनों जिलों का गठन नहीं हुआ था उससे पहले ये दोनों मिले हुए थे। हनुमानगढ़ में चली गई। ये कौन सी थी? गंगानगर। गंगानगर जो सहकारी मिल, सहकारी मिल है कहां पर है? हनुमानगढ़ में है। इन तीनों का क्या कर दिया गया? विलय कर दिया गया। इन तीनों का विलय कर दिया गया। कब? एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को इनका विलय किया गया। और S P I N spin, F E D Spinfed, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बड़ा ही I am P question है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया। स्पिनफेड की स्थापना कब हुई? स्पिनफेड की स्थापना कब हुई? कब हुई तो एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को हुई। किस किस को मिला के की, किस किस को मिला के की? तो उसमें सबसे पहले नाम आता है आपका गुलाबपुरा भीलवाड़ा, उसके बाद गंगापुर भीलवाड़ा, फिर गंगानगर, लगाना मत हनुमानगढ़ है ऑप्शन हनुमानगढ़, गंगानगर नाम है लेकिन गंगानगर में नहीं है। जोधपुरा सभ्यता जोधपुर में नहीं है, जयपुर में। उदयनाथ की पहाड़ियां उदयपुर में नहीं है, अलवर में है। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको स्पेशली ध्यान रखनी पड़ेगी, ठीक है। अब बात करते हैं आपके रिवीजन की। इसी में अभी यहां पर ही क्या कर लेते हैं, इसका रिवाइज कर लेते हैं कौन कौन सी हमने पढ़ी। देखो देखो जल्दी से देख लेते हैं कि कौन कौन सी हमने पढ़ी। सबसे पहले अजमेर, अजमेर त्रिकोण जिला, सबसे पहले तो कृष्णा, उसके बाद एडवर्ड, उसके बाद आदित्य, उसके बाद महालक्ष्मी और उसके बाद विजय कॉटन मिल। पांच, तीन खूंट पकड़ लिए। सबसे पहले तो उम्मीद दिख रही है, उम्मेद सिंह मिल पाली, इधर भीलवाड़ा में मेवाड़ टेक्सटाइल्स, इधर गंगानगर में शार्दुल टेक्सटाइल्स, फिर इधर कोटा में पहली स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात ये आपके उन्नीस सौ छह में, ये आपके उन्नीस सौ ये आपकी अठारह सौ नवासी में, ठीक है। तो ध्यान रहे ये प्रथम है, ये भी प्रथम है, ये भी प्रथम है, ये प्रथम प्रथम है, ये प्रथम सार्वजनिक है, ये प्रथम आपके स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात है, ठीक है। सहकारी मिल्स की देख लेते हैं। सहकारी आपके स्पिनफेड वाली गुलाबपुरा, एक आपका गंगापुर और एक आपका हनुमानगढ़ में गंगानगर। ये किससे संबंधित थी? ये सूती वस्त्र से संबंधित मिलें थी।
ये किससे संबंधित थी? ये सूती वस्त्र से संबंधित मिलें थी। अब बात कर लेते हैं किसके बारे में, अब हम बात कर लेते हैं सूती वस्त्र उद्योग के बाद, सूती वस्त्र उद्योग के बाद अब हम बात कर लेते हैं किसके बारे में, आ, आपका चीनी उद्योग कौन सा हो जाएगा? चीनी, चीनी उद्योग, चीनी शक्ल, ठीक है, नॉर्मली देख लेते हैं एक बार फिर से चल रहा है। तो चीनी उद्योग जो है, चीनी उद्योग की तीन ही मिलें इंपॉर्टेंट है, तीन ही मिलें इंपॉर्टेंट है। देखो कौन कौन सी, ध्यान से आराम से। सबसे पहले तो है आपके भूपाल सागर चित्तौड़गढ़ में चीनी मिल। कौन सी है? भूपाल सागर, भूपाल सागर, भूपाल सागर कहां पर? चित्तौड़गढ़ में, चित्तौड़गढ़ में। एक मिल है जिसका नाम है मेवाड़ शुगर मिल्स लिमिटेड। कौन सी है? Mewar sugar mills limited. ये आपके कौन सी? भूपाल सागर चित्तौड़गढ़ प्रथम क्या है? प्रथम सूती वस्त्र की क्या है? मिलें हैं। ये चीनी की क्या है? प्रथम मिल है भूपाल सागर चित्तौड़गढ़ में, ठीक है। कब खुली? शायद उन्नीस सौ बासठ, कंफर्म करके बताता हूं, ठीक है। कब खुली ये आपके शायद उन्नीस सौ बासठ, एक बार रुक जाइए। ये खुली थी आपके उन्नीस सौ बत्तीस में। कब खुली थी? ये खुली थी आपके उन्नीस सौ बत्तीस में। कौन सी? Mewar sugar mills limited, Bhopal Sagar Chittorgarh, ठीक है। कब? उन्नीस सौ बत्तीस में। उन्नीस सौ छत्तीस में यहीं पर एक मिल खुली थी जिसका नाम है क्या? जिसका नाम है Shri Ganganagar, the Ganganagar sugar mills limited, the Ganganagar sugar Mills limited, ये आपकी उन्नीस सौ छत्तीस में गंगानगर में खुली और ये उन्नीस सौ चौवन में क्या कर ली गई, उन्नीस सौ छप्पन में क्या कर लिया गया, अधिग्रहण कर लिया गया। किसके द्वारा? राज्य सरकार के द्वारा। फिर ये बन गई प्रथम सार्वजनिक, प्रथम सार्वजनिक जो मिल है वो कौन सी है? वो आपकी the Ganganagar sugar mills limited, ठीक है। प्रथम मिल चीनी की Bhopal Sagar Chittorgarh Mewar sugar mills limited. प्रथम सार्वजनिक क्षेत्र की mill the Ganganagar sugar mills limited, प्रथम सार्वजनिक। यहां पर क्या बनती है? शराब बनती है। यहां बनती है चुकंदर से चीनी, चुकंदर से क्या बनती है? चीनी बनती है कभी कभी, ठीक है। तो ध्यान रहे शराब भी यहाँ पे बनती है, चीनी भी यहाँ पे बनती है, ठीक है। फिर मैं बात करूं तीसरा, तीसरा है बूंदी में, ये यहां पर हो गया बूंदी, ठीक है। बूंदी में केशोराय पाटन, केशोराय पाटन क्या है? Sugar mill. कौन सी है? सहकारी। केशोराय पाटन सहकारी शुगर मिल्स लिमिटेड कहां पर है? बूंदी में है भाई साहब, ध्यान रखना ये भी प्रथम है। ये प्रथम कौन सी है? सहकारी, सहकारी है प्रथम। प्लस में ये भी ध्यान रखना ये एकमात्र ही है। मैंने चीनी की तीन मिलें आपको बताई है। सबसे पहले जो बताइए भोपाल सागर चित्तौड़गढ़ में उन्नीस सौ बत्तीस में स्थापना हुई है चीनी mill the Mewar sugar mills limited. उसके बाद ऊपर चले जाओ the Ganganagar sugar mills limited उन्नीस सौ छत्तीस, पहली सार्वजनिक शराब निर्माण आपके चुकंदर से चीनी उन्नीस सौ छप्पन में अधिग्रहण राज्य सरकार के द्वारा। फिर मैंने आपको बताई केशोराय पाटन बूंदी में, जो बूंदी में जो वाली है ये भी प्रथम है, ये भी आपके सहकारी और एकमात्र है सहकारी अपने राजस्थान में कौन सी शुगर मिल्स, ये बूंदी वाली, ठीक है। और कब? ये है आपके उन्नीस सौ पैंसठ में, ठीक है। कब? उन्नीस सौ पैंसठ। तीनों का सन ध्यान में रखना पड़ेगा, काम नहीं चलेगा, ठीक है। तीनों का आपको सन ध्यान में रखना पड़ेगा, ये बत्तीस छत्तीस पैंसठ कैसे भी ध्यान में रखो पर याद रखना पड़ेगा, ठीक है। अब देखते हैं आगे, आगे हम बात करें तो आगे आता है अपने कांच उद्योग। कौन सा आता है? कांच। कांच जानते हो? जानते हैं, जानते हो तो पढ़ लेते हैं एक बार।
नंबर टू पे हम ले रहे हैं किस, नंबर थ्री पे ले रहे हैं कौन सा? कांच। कांच जो उद्योग है, कांच जो उद्योग है इसमें बस आपको धौलपुर के आसपास फिरना है और कुछ नहीं, ठीक है। और आप कोटा में आ जाएंगे। धौलपुर में एक स्थान है धौलपुर, और यहीं पर है Dholpur glass works. Dholpur glass works कहां पर है? धौलपुर में। फिर यहीं पर है सेमकोर, सेमकोर ग्लास फैक्ट्री कहां पर? कोटा में। यहां पर Samsung, S A M S U N G, Samsung T V की क्या बनती थी? पिक्चर ट्यूब बनती थी। और कोरिया की क्या थी? दक्षिण कोरिया की कंपनी बनाती थी, ठीक है। तो ये सेमकोर ग्लास वर्कर्स कहां पर है? सेमकोर ग्लास वर्कर्स है आपके कोटा में, धौलपुर ग्लास वर्कर्स है आपके धौलपुर में। एक आता है सेंट गोबेन, कौन सा? सेंट गोबेन। और एक आता है hitech precision, hitech precision. Saint Gobain, जो सेंट गोबेन की मैं बात करूं, सेंट गोबेन ग्लास वर्कर्स जो है ये आपके भिवाड़ी में है। कहां पर है? भिवाड़ी में। भिवाड़ी को बोला जाता है नवीनतम मैनचेस्टर ऑफ राजस्थान, राजस्थान का नवीनतम मैनचेस्टर भिवाड़ी अलवर। मैनचेस्टर नहीं लिखवाया कि मैंने? मैनचेस्टर आपके एक शहर है यूनाइटेड किंगडम का। बोस्टन भी एक शहर है यूनाइटेड किंगडम का, जो किसके लिए फेमस है? आपके सूती वस्त्र के लिए फेमस है, ठीक है। इसको मैं भी लिखवाता हूं आपके, थोड़ी देर रुक जाइए। सेंट गोबेन आपके भिवाड़ी अलवर में किसकी है? कांच की फैक्ट्री है। हाईटेक प्रिसीजन ये आपकी कहाँ है? ये भी धौलपुर में है। और ध्यान रखना इस हाईटेक प्रिसीजन के बारे में एक बात कि ये the Ganganagar जो शुगर मिल्स बताई मैंने, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ छत्तीस जो उन्नीस सौ छप्पन में अधिग्रहण हुआ, जो सार्वजनिक क्षेत्र की प्रथम मिल है, वो आपके अंडर में काम करता है हाईटेक प्रिसीजन। यहां पर शराब बन गई थी और यहां पर शराब की बोतलें बन गई, बस इतनी सी बात है। बोतलें बनवाने के लिए आता है ये आपके हाईटेक प्रिसीजन उन्नीस सौ छत्तीस में, मतलब जो जिसके अंतर्गत ये काम करता है, ठीक है। तो कुछ नहीं है। सबसे पहले तो सबसे पहले तो यही ध्यान रखना, ये धौलपुर में नंबर ये एक ये और एक ये, चार पॉइंट। सबसे पहले तो धौलपुर में धौलपुर ग्लास वर्कर्स, फिर एक आपकी ये हो जाएगी आपकी हाईटेक, एक आपकी सेंट गोबन और एक आपकी सेम कोर, ठीक है। सेम कोर जो है दक्षिण कोरिया की कंपनी चलाती थी, ठीक है। सेंट गोबेन आपकी फ्रांस की कंपनी चलाती है। Dholpur glass workers Dholpur glass workers है। हाईटेक प्रेसिजन जो है आपकी धौलपुर में है और इसको कौन चलाता है? The Ganganagar sugar mills limited चलाती है, ठीक है। पानी पी ले, थोड़ा बहुत पानी पी ले। हम्म कंटिन्यू करें, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम अगली क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। Okay, thank you and best of luck. और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें ताकि आपको जो प्रथम वीडियो डले आपको खटले से क्या जाए, आपको मौसूल हो जाए। बस सिंपल सी बात है, नॉर्मल सी बात है। और ऊपर वाले के आशीर्वाद के साथ, अपने माँ बाप के आशीर्वाद के साथ, उनकी दुआओं के साथ कर दिखाइए कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। बस लोकेश की आपके लिए बस यही दुआ है, ठीक है। Thank you.
가셔요.